हेलो फ्रेंट्स अब हम वह स्कार्ट करेंगी compound interest एक मिणंद मैं आपको सामने भी आयताँ किसंपाइब करेंगी compound interest तो अभी तक आपने सम्झाएस कि simple interest क्या होता है और simple interest क्या होता है कि अब सही बहुत आसान है simple interest है तो simple interest में हमने क्या रिखा कि simple interest में हर साल आपको interest इसमें मिलेगा principal amount interest मिलेगा हमने इस समझा था ठीक है अब हमें start करें क्या compound interest तो आप आप आपने simple interest अच्छे समझा होगा तो भी आपको अच्छे से compound interest clear होगा च्छे आओका कि exam में question जिवाएंगे simple interest और compound interest को मिला पर भी आ सकते है और आएंगे च्छे कि नोट किजिए इन पर नोट कर लो जैसे कि हमने simple interest में पहले नोट किया था फिर आपको मैंने समझा था example के through इससे पहले कर लो आपर नोट कर लो in case of compound interest in case of compound interest interest also earn interest कि क्या बोल रहा है कि in case of compound interest compound interest case में interest also interest है और क्या मिलेगा interest मिलेगा interest also earn interest interest also earn interest अगले साल अपको interest मिलता था किसे मिलता था प्रिंसीपल amount में मिलता था एक यहापर क्या कहा रहा है कि कि अपको interest मिलेगा जो भी आपको interest मिलेगा वह अगले साल आपको और इंटर्स कमा कर देगा सुनते जाइए बग एक्जामर के तुर आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि एक्ट दव कि एंड ओफ कि एच आपको अच्छे से नोट करा दू ठीक है उच्छे से नोट कर लिए फिर आपको समया देता हूं क्या कि मैंको अच्छे से लिखते है बने at the end of each conversion period interest is added to the principal at the end of each conversion period interest is added to the principal and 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 the amount end is amount thus formed thus formed becomes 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 the principle for the next conversion period . ठीक है तो यह बहुत अच्छी definition है बहुत अच्छी definition है बहुत अच्छी से समझाये बनाने वाले ने और यही चो लिखावा definition में हम वह इच्छी same to same समझेंगे क्या रिखावा है इन जैसे compound interest, interest also early interest, at the end of each conversion period, interest is added to the principal and the amount thus formed becomes the principal for the next conversion period. अब नट कर लो तो आपको समझाता हमै एकड़म अच्छे से आपको clear cut समझ में आएगा आप पर सरके नट कर लो नाकर बढूँ देखो, हमने simple interest में example देखा था, वो example आपस यहां पर लेते हैं, मौनले example दिया आपको, p equal to rupees 100, r equal to rupees 10% और time मौनलों दिया हुआ 3 year, ठीक हैं, आपको मैं क्या बहुत रहा हुँ कि calculate करना है compound interest for each year, calculate compound interest for each year, अबको हर साल का compound interest केज गृट करना है, अबको हर साल का compound interest कक्यच गृट करना है, तो पहले साल है compound interest केइज बंगालेंगे, आप जिसारा समचिए kha गालुटू का compound interest केशे से निकालेंगे, तो 100R आपने bank में जम्मा किया, जैसனि स्वेंघींपऑ ने देखा था, चिंपेंटेस पढ़ेगा न अच्छे से बस उसका आगे कही है 100 रुप बैंक में जमा किया उसका 10% पहले साल कितना हो जाएगा 10 रुपीस ठीक है 100 रुप बैंक में जमा किया उसका 10% कितना हो गया 10 रुपीस अब यहाँ पर क्या पर आपको कि in case of compound interest interest also earned interest क्या पर रहा है in case of compound interest interest also earned interest जो interest हमको मिला है उससे और interest मिलेगा यहाँ आपको यहाँ पर interest कितना मिला है 10 रुपए आपको interest मिला है तो 10 रुपए से आपको और interest मिलेगा यहाँ पर किसमें compound interest में ठीक है उससे क्या पर रहा है at the end of each condition period तो पहले साल का end है पहले साल लगा है end है ठीक है पहले साल की end में को कितना मिला होगा 10 रुपए मिला होगा तो at the end of each condition period interest interest is added interest को आपको कितना आपको कितना मिला होगा 10 रुपए 10 रुपए तो कितना होगा 110 connected amount next year के लिए वो क्या आपने next year के लिए principal बन जाएगा होई है यहां पर क्या हुआ हुआ कि amount किती है हमारे पास यहां पर amount amount मतलब क्या होता है पहले पढ़े है principal plus interest equal to क्या होता है amount amount किती है आगा 110 तो हमें क्या आप आप हो रहे है कि पहले बाद interest also earn interest उसके त्यार कि आप बोड़ेगी at the end of conversion period की end में हम लोग क्या करेंगे कि interest को principle में add कर देंगे और interest को principle में add करने के बाद interest को principle में add करने के बाद जो amount आएगी वो क्या मनेगा next conversion period का principle बन जाएगा तो हम तो हम आप आप कांशर्ट को समने के पढ़ रहा है ठीक है उसके बाद हम सब्सक्रों के तरिके चलेंगे और हर को कॉश्चन को 30 में जैसे कि हम करते आ रहा है अभी तक Wenya तो जैसे हम लोग करते आ रहे हैं हो नहीं करेंगे कोई बढी कृश्रण किसमे किस्टे थांगी शॉलवजा कितना हो गया, 11. तो यहां पर कितना हो जाया गा हमारा amount, देखो यहां के रिप्रिंटर्स कितना बंग गया, 110 यहां के रिप्निटर्स बंग गया, इंटरस कितना हे 11, कितना हो गए 121, ठीक है, अब आपको इसन में आय होगा, इसकी डेफिनिशन मुह सब क्या होगा, इन तेर से वा «Compounded interest» & Interst also earned interest Interst कितना है फिरोफ पिर 10 पिरों interest 떨어inya हमारे कितना ही इंटरेस्ट मिला आप को एक और प्रूम एक सअब Reserve ह्याँ पर भूपर इंटरेस्ट कंगया तो याँ आप 25lee आप द्रूमीरे क्टों ? तुछ इंट्रेस्ट अग्ले साहर पो कित्ते में इंट्रेस्ट मिलेगा तो थाड़ी एर में पो क्या होगा 121 में इंट्रेस्ट मिलेगा तो 121 प्लस 12.1 इकोल टो 133.1 133.1 ठीक क्लियर हो क्याहता है कि इंट्रेस्ट मिलेगा तो हरण को किया होता है कि अंट्रेस्ट और प्रिंसिपल अमपध्स क्या क्या है principal amount में interest को जोड़ दिया जाता है कब जोड़ जाता है एड दर प्रिशन परेट और जी amount है वो next तरी जा मन जाती है principal amount बन जाती है तो यह 13 तो यह 133.1 आये क्या आगई amount आगई यह क्या आगई amount आगई और आपका total interest कितना आगए तो हर साल के निका रहे हैं समय क्या करते है हर साल के निका रहे थे तो तीन साल का total interest कितना आ गया 33.10 यह आपका concept समयने के लिए था अब हम फार्मूले से question को solve करेंगे ठीक है तो हम लोग इस तरीके से किसी question को solve इससे नहीं कर सकते है कि अगर यहां तो तीन साल का अगर जस साल का रहेगा तो कि आले अगले साल का असब बनाते रहेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आफ, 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 आउ, दस नहीं न, इससे इसलिए क्या हुआ हुआ फार्मूला बना हुआ है यह खली आपको concept समने लिए था इसको प्लस कर नोट कर लो, और जसको बोलता हुआ, अगर आपको इंपर्टेन्ट लगे र पार्म करते रहने का, ठीक है, हलेकाँ उससे नोट कर वा जे रहा हुआ फिर यह पुछ भी लगे, पार्ंक आउच, आपको पर्स कर नोट कर लो, ना गया बना घुछ तो तो यहां पर compound interest का फर्मूल देखो क्या होगा P 1 plus I to the power N minus P एक ये फर्मूल है P 1 plus I to the power N minus P तो यहां पर हो क्या रहा है देखो अपको आपिशन में आ जाएगा P, P हम ते किस्टा दिएवा है यहां पर 100, किस्टा दिएवा है P, 100 1 plus I I ane का अवचा लेखो यहां प्लोग I ane का अवचा आपर कि आपको पूरे को संगा यहां, तो यहां पर किया बादी को लिए लोगा कप्यों यहां अब देते हैं compound interest के बारे में, जो compound interest का formula क्या है, p 1 plus i to the power n minus p, ठीक है, यह formula है compound interest का, अब भी note करने के लिए अब समद लेने के लिए flow, भागे जीरे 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 जैसे कि हम करें जी आपको clear होते हो जाएगा, इसका मद्या होता है amount, और यह दो मतलब ही अपको मालूम है, क्या इसका आप लोग एक और फर्मूल नोट कर लो, component इसका, अब क्या करेंगे हम लोग, जो यहाँ पर p है, p, व्योग क्या निकाल देंगे, p को निकाल देंगे, common, क्या निकाल देंगे, common, अंदर क्या बचेगा, देखो, यहाँ पर तो p की जगा बचेगा, बचेगा 1, और 1 क इसका मल्टिप्लाइ करेंगे, तो यही जगा, यही जाएगा, जाएगा, 1 पिलस i to the power n, हाणा, यही जाएगा, मैनस, यह तो p निकाल चुपा है, तो अंदर क्या बचेगा, 1, तो यह भी फर्मूला होगा, यह भी फर्मूला होगा, जिससे, compound interest का, तो compound interest केते फर्मूले हो पर दो, अगे बड़ो, देखो, पिया ने, principal, आपको अच्छे समालो होगा, आच्छा, आई, यहाँ पर था, आई, आई, मतलब कुछ नहीं है, कि हम लोग यहाँ पे का कर रहे हैं, और वहाँ पर आर को क्या कर रिक रहे हैं, और रहने हैं, यहाँ पर हम लगा क्या कर रहे रिवाइट करके अपनों लिखने के अधर डालेंगे, इसे डालना जोड़ी है, रिवाइट करके लिखने के अधर, ताकि एक्जाम में आपको दिमाग प्रॉपर चले, आप फटा फटा फट कोशन सवालो हो, तो आर इकल टू हंड्रेट, जैसे के मालो एक्जामपल आपक यहाँ, N, N इवाल टू क्या होता है, कन्वर्जन, कन्वर्जन, ब्रेट, N इवाल टू क्या हाता है, कन्वर्जन, ब्रेट, नोट कर लो इसको, यह बहुत आसान है, अपने से मतलो, आसाने से साल्व हो जाएगा, इवाल टू प्रिंसिपल, I equal to R by 100, 10 by 100 करने के अधर कृता होता है, 0.05, 6 by 100 करने से दूता है, 0.06, क्या था बच्वम में किया है, अब देखो, हमने जो क्या था, P equal to 100, R equal to 10%, और टाइम जिताने के थे हम लोग, 3 यह, तो अब हम इसको क्या करेंगे, हमारे पास जो फर्मुला है, उससे हमने स्वाल करेंगे, फटा पट, तो compounders आपक compound interest करना है, तो जैसे 3 साल दिया हो, 3 साल की जिए आपको 10 साल दिया हो, 20 साल दिया हो, 50 साल दिया हो, मैं बचाओ, फटा आप फट सौल्व होगा, एक मिनट के अंदर अंदर सौल्व होगा, तो आपको स्वाल करना है, क्या जो कूल लेटर से बताता है, हाँ, तो हमको हमने क i to the power n-1, यह उसकरते हो, ठीक है, याद है formula, उनको पर देखाते है, यह, तो बस इसको हमने solve करेंगे, पहले formula क्या करेंगे, वैल्यो कूट कर देंगे, पी किता है, 100, ठीक है, बस हम बड़े प्रिकेट में, 1 plus i, अच्छा, i कितना हमारे पास आ है, यहाँ पे, हमको इसमें किता दिया, वह 10%, तो 10 by 100, 10 by 100 करेंगे, तो क्या आ जाएगा, i, i कितना आ गया, 0.10, तो 0.10, ठीक है, and, and किता आ जाएगा, 3, यहाँ, clear, और minus 1 formula में, यह minus 1, यहाँ, clear, अब मैं बता आता हूँ, calculator में अब कैसे solve करना है, ठीक है, अब तीन साल है, हम 50 साल का, 60 साल का सब solve कर करना, हम, पहला करना, नॉप तो आ पर लिगा करना अब, पहला करना है, अब दो कर चुँ,